हे गाइस वेलकम बैक तु दू चैनल है और सभी का फिर से बहुत-बहुत स्वागत एक और नहे ओसम Clash of Clans के एपिसोड में और गाइस आज का वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होगा क्योंकि आज मैं आप लोग के लिए क्योंकि 7,000,000,000 अब नहीं आप लोग के बिना यह पॉसिबल नहीं है तो प्लीज कर देना और शॉप में काफी औफर्स वगरा आ रहे हैं तो अगर आप कुछ भी पुछेस करना चाहते हो और एक चुमेश्वरी सपोर्ट जो आपको मिरको हमेशा देते हो वह एक क्रेटर को सबसल गेम खेलते हो मोस सेटिंग्स में जाओ को डड़ा डालो फटा फट में को सपोर्ट दिखाओ यह था फाइनल वार जो हुआ था बोलर हेस्ट और कोड जो लोको के बीच में मैं आपको दोनों टीमों के तीन तीन अटैक्स दिखाना चाहूंगा इस हाइलाइट में व करता है सीसी का एक पिक का यहां पे निकल चुका है और टार्गेट है अनिमे क्लाइन कासल एनिमे किंग और उसी के साथ जाहा साथ जाहारा डिफेंस वैल्यों गर निकाला जाए तो बहुत ओपी हो जाता है बंटार एक ही होता है टाउनौल 8 में अगर आप उसको निकाल ल ता पॉजन कर दिया गया है ड्रेगन को एक आदा हो यहां पर रॉप हो चुका है थाकि आर्चर टार को बैकसार यहां पर डेमेज दे हैं विजर्ड जो अकेला था बट फिर भी यहां पर वाल बिजी और पे उपेन चुकी है और जब निकल तो वह बहुत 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 अ चुरू होगा है टाउनल 8 या फिर टाउनल 7 में अगर आप हॉग अटक कर रहे हो तो बहुत इंपॉर्टन होता है कि आप हॉग्स को काफी साफधानी से यूज करो क्योंकि अगर आप जलबाजी कर दोगे अगर आप हडवडा जाओगे तो वहाँ पर एक दिक्कत हो जाएग के लिए था फॉर विजट टार क्योंकि विजट टार जो है वह काफी जाद डैमेज देता है हॉग्स को स्प्लैश में अभी मैं बात करूं स्प्लैश डैमेज तो कोर में अगर आप देखोगे तो एक बंटार है एक आर्चर टार यहां पर हील कर दिया गया है इस हॉग वा गर है यहां पर बचे हुए है कुछ हॉग्स बचे हैं बहुत हैं में अभी भी हॉग्स बचे हैं कि बी बचा है एक आता विजट है गोलम भी तर गोलमाइट नहीं हुआ है तो काफी अच्छा सा यह अटैक रहा और यह अगर आपने नोटिस करा होगा इसकी बहुत जादा सबर रखा गया था क्योंकि आप अगर जल्दबाजी करोगे तो बहुत मुश्किल में पढ़ सकते हो तो यहां पर फर्स्ट अटैक गो हो काफी अच्छा अटैक रहा और यहां पर एक टृपल हमें देखने को मिला सबसे पैली बात यहां पर सीची को कर लिया गया ओड्श सुल अटैक था आप को याद होगा आज से सकंब क कम से कम 3-4 साल पहले सब हैसे करते थे सीची करते थे लिवे करके साइडंयलाकर सीची को मारा जाता था और उसके बाद अपका attack जो है वो start होता था अभी meta काफी change हो गया है अभी skills जो है वो change हो गया है अभी सब लोग prefer करते हैं कि base के अंदर ही poison spell use करके cc kill करना बट पहले हम लोग सब यही करते थे साइड में लेकिया के cc को kill करते थे एक loon ने यहां पर wizard tar निकाल लिया which is op क्योंकि अगर आपका एक या फिर दो loon एक wizard tar निकाल लेता है तो काफी अच्छी यहां पर value मिल जाती है बहुत सारे wizards king golem सब concentrate हो चुके हैं base के कोर में king को निकाल लिया गया enemy king को wizards ने काफी ओपी काम किया है cc के hogs और खुद के भी hogs यहां पर ड्रॉप करने शुरू कर चुके हैं एक जो hogs हैं वो giant bum के कोई खत्र में भी ना रहें कोर में notice करो के तो bum tar है obviously यहां पर एक heel बनता था दोनों heels पर यूज कर चुके हैं और अगर आप heel की radius देखोगे तो सारे के सारे जो hogs हैं वो heel में अच्छे से covered हैं ओ double giant bum यहां पर finally जो चीज हम बहुत जादा यहां पर ignore करने की कोशिश करते हैं वो चीज हमें यहां पर देखने को मिली double giant bum बट hogs की positioning इतनी अच्छी थी कि double giant bum के पढ़ने के बावजूत ज्यादा कोई अब clean up जो process वो मैं आपको थोड़ा fast forward करके दिखाना चाहूंगा guys जो की काफी जल्दी complete होता है क्योंकि बहुत सारे hogs बचे थे दो enemy king और sorry जो battle king है वो तो damage हो चुका था वो मर चुका था बट फिर भी काफी OP सरीके से इस base को clear किया गया सो एक और attack में हम यहां पर jump कर रहे हैं जहां पर हमें देखने को मिल रहा है एक और goho attack और goho attack काफी जादा dominate कर रहे हैं इस war में काफी जादा dragon attack और goho attack यहां पर आप देख सकते हो के end of है यहां पर मैं बोलूं तो go wipe शूरू हो चुका है एक golem दो pika कुछ wizards हैं king भी यहा maximum CC हमने देखें आर्चर का CC तो आर्चर का CC यहां पर lure हो चुका है और poison करे दिया गया है poison के अंडर आर्चर जो है वह बहुत ही weak हो जाते हैं dragon चलो फिर भी थोड़ा तो damage देते हैं बट आर्चर जो हो काफी लाचार हो जाते हैं hogs को यहां पर use करना शुरू कर चुके हैं एक heal spell काफी शांदार तरीके से यहां पर use करा था कि जो bomb tire था उसका death damage यहां पर skip करा जाए golem अभी भी tank कर रहा है for the hogs and the wizards के लिए double giant bomb की positioning आपने देख ली होगी बट यही तो pro player की खासियत हैं वो लोग हमेशा predict करते हैं वो लोग हमेशा पता होता है उनको कि double giant bomb कौन से कौन से एरिया में हो सकता है बस एक hog use करके double giant bomb को वहां पर diffuse कर दिया गया सारे hogs जो है वो perfectly heal spell के अंडर है giant bomb वहां पर blast होता है बट फिर भी कोई tension नहीं है क्योंकि सारे hogs securely वहां पर heal spell के अंडर थे finally सारे defense building को यहां पर down कर लिया गया यह attack काफी fast forward रहा आराम से इतने सार wizards बचे हुए हैं 2-4 minions हैं और एक आदा archer जो है वो सारे मिलके clean up process को और smooth बनाएंगे ताकि attack जल से जल finish हो तो guys attacks काफी OP चल रहे थे बस मैंने बताया आपको next time जो है वो town online का tournament होगा आप लोग को मैं सारे details share कर दूँगा as soon as possible जैसे मेरे को schedule मिल जाएगा जैसे मेरे को details मि जाएंगे ओके हम एक और attack देख लेंगे guys और यहां पर भी एक kind of goho attack है चोटा kill squad एक golem 10 wizard यहां पर king को use किया जाएगा base काफी spread out है ऐसा नहीं है कि काफी compact base है काफी spread out base है और ऐसे spread out base में hawks को use करना काफी काफी मुश्किल होता है क्योंकि आपको exact predict नहीं कर पाते है कि hawks क concept direction में move करेंगे cc यहां पर lure कर लिया गया है old school attack जैसे मनें आपको पहले भी दिखाया cc lure करो side में लेके आके पूरा अराम से cc kill कर लो ताकि कोई tension ना रहा है cc का एक archer यहां पर drop किया गया है ताकि dragon को corner में लेके आए उसके बाद golem यहां पर drop कर चुके हैं wizards drop हो जाए अगर आप golem का health देखोगे तो almost 60-70% जो health है वो drop हो चुका है golem का एक ही single golem यूज किया गया है तो golem को काफी अच्छी तरीके से यूज करना बहुत important हो जाता है king use हो रहा है second golem की चलते king को तो आप यह गोलम नहीं बोल सकते क्योंकि king का hp उतना भी नहीं होता बट फिर बी काफी hp होता है तो आप उसको टैंक कराने के लिए काफी जादे यूज करते हो हर एक टाउन हॉल में king का जो एक role होता है war attacks में वह एक टैंक troop का ही होता है दो तिन wizards और यहां पर drop हो रहे हैं CC clear है enemy king भी clear हो जाएगा उसके बाद जो है hogs drop होने शुरू हो जाएंगे इतनी अच्छी है कि सारे के सारे hogs जो है वह आने रहे हैं double giant bomb में क्योंकि majority of basis में आपको double giant bomb का एक trap देखने को मिल जाएगा but attacks जो है वह इतने अच्छे से हो रहे हैं कि maximum basis में double giant bomb में काफी कम hogs बढ़ रहे हैं कभी कभी एक दो जार सारा 3 या 4 hogs जो है वह double giant bomb के trap में पढ आसर hogs जो है वह काफी OP हो जाते हैं lower town halls में तो यह और शांदर attack हमें यहां पर देखने को मिल रहा है और same funda यहां पर भी है lightning spells का use किया गया था attack जो है वह काफी जादा होता है town hall 8 पर यहां पर आप देखोगे तो air defense को यहां पर zap करके निकाल लिया गया था dragons जो है वह थोड़ा distract तो हुए थे बट फिर भी air defense को यहां पर निकाल लिया गया था और अगर आप देखोगे CC ने काफी दिक्कत दी कितने सारे dragons को निकालेंगे CC आप देख लेना एक बारी एक ड्राइगन दो ड्राइगन अल्ड़ी निकाल चुके हैं और दो ड्राइग हैं with high hit point storages और यहीं पर जाके attack fail होता है गाइस क्योंकि जो ड्राइगन हैं बट कोर में बस तीन ड्राइगन बचे हैं और इतने सारे defense यहां पर है क्योंकि वहां पर भी एक attack fail हुआ था कोड़ जोलो को का सेम चीज रिपीट भी सेकंड वार में भी और अगर सेकंड वार कोड़ जीत जाते तो थर्ड वार होता क्योंकि best of three था बट ऐसा हुआ नहीं बैक टू बैक जो वार से वो बोलर हैस जीत गया इसलिए थर्ड वार की नौबत ही नहीं आई अगर आप अभी भी देखोगे गाइस तो एक टिसला टार ती दो आर्चर टार सो तीन ऐसे डिफेंस से जो एर को टार्गेट कर सकते हैं और यह बिचारा एक लौता एक ड्रैगन बचा था जो कि कुछ खास कर नहीं पाया यहाँ पे तो गाइस काफी यह बेश था यह सारे बेश आपको भी हिल्फ कर सकते हैं अगर आप टाउनल 8 के प्लेयर हो फाइनली यह ड्रैगन यहाँ पे आर्चर टार गीर आर्चर आपको पता है उसका डेमेज काफी जादा होता है उसके साथ हिडिन टेसला का भी डेमेज एड़ होता है और यह तो स्कोर था वो 15 स्टार्ट से बोलर हेस्ट के और 14 स्टार्स थे कोड़ जोलोको के अगर आप ताइम देखोगे यहां पर भी बोलर हेस्ट नहीं यहां पर बाजी मारी थी क्योंकि उनको एवरेज जो ताइम था वो 1 minute and 46 seconds सा जबकि कोड़ जोलोको का एवरेज ताइम टू म लाइक करेंगे आप लोग सब्सक्राइम करेंगे चैनल को कोड़ेटा ज़रूर यूज़ करना मिलूंगा निक्स वीडियो में गाई सब्सक्राइब के लिए चैनल एज अल्वेस जहिन बाई